Audio Jungle. Audio Jungle.
भारत में रेलवे सिर्फ एक सेवा नहीं बल्कि एक बहुत ही बड़ी व्यवस्था है, जिसके लिए अलग से मंत्रालय भी है। ये भारत का सबसे बड़ा रेल नेटवर्क है। रेलवे में भर्तियां निकलती रहती हैं, जिसके लिए रेलवे से जुड़ी जानकारी के बारे में मालूम होना ज़रूरी है। लेकिन क्या आप जानते हैं, जिस रेल को हम सब भारत का सबसे बड़ा नेटवर्क कहते हैं, उसमें 55 साल से टॉयलेट की व्यवस्था नहीं थी, यानी कि भारतीय रेलवे 55 साल बिना शौचालय के दौड़ी थी। भारतीय रेलवे की शुरुआत 16 अप्रैल अठारह को हुई थी। आज अगर भारतीय रेलवे की सारी पटरियों को सीधा जोड़ दिया जाए तो उनकी लंबाई पृथ्वी के आकार से डेढ़ गुना ज़्यादा होगी। वहीं रेल में सफ़र काफ़ी लंबे होते हैं। ऐसे में यात्रियों को टॉयलेट की ज़रूरत लंबे समय से महसूस होने लगी। रेल से यात्रा के दौरान टॉयलेट न होने की वजह से बड़ी मुश्किलों का सामना करना पड़ा था, जिसके बाद 1909 में टॉयलेट बनवाने के लिए एक पत्र लिखा गया। ये पत्र एक यात्री ने लिखा था। 1909 में ओखिल चंद्र सेन नामक एक यात्री को रेल से यात्रा के दौरान टॉयलेट न होने की वजह से बड़ी मुश्किलों का सामना करना पड़ा था। ओखिल चंद्र सेन के लिखे गए पत्र के बाद टॉयलेट का प्रस्ताव आया था। उन्होंने साहिबगंज रेल डिवीज़न के ऑफिस को एक पत्र लिखा था। ये पत्र तो लिखा गया अंग्रेजी में था, लेकिन मैं आपको इसका अनुवाद करके हिंदी में बताता हूँ। प्रिय श्रीमान, मैं पैसेंजर ट्रेन से अहमदपुर स्टेशन आया और मेरा पेट दर्द की वजह से सूज रहा था। मैं शौच के लिए वहां एकांत में गया। मैं वहां निवृत्त हो ही रहा था कि गार्ड ने सीटी बजाना शुरू कर दिया। ट्रेन छूटने वाली थी। मैं एक हाथ में लोटा और दूसरे हाथ में धोती पकड़कर दौड़ा और तभी प्लेटफॉर्म पर गिर पड़ा। मेरी धोती खुल गई और मुझे वहां मौजूद सभी महिला पुरुषों के सामने शर्मिंदा होना पड़ा। मेरी ट्रेन छूट गई और मैं अहमदपुर स्टेशन पर ही रह गया। यह कितनी बुरी बात है कि एक यात्री शौच के लिए गया हो और ट्रेन का गार्ड कुछ मिनट उसका इंतज़ार भी नहीं कर सकता। मेरा आपसे विनम्र निवेदन है कि जनता की भलाई के लिए उस गार्ड पर भारी जुर्माना करें, नहीं तो मैं इस प्रकरण की सूचना समाचार पत्रों को दे दूंगा। एक यात्री द्वारा लिखे गए करारे पत्र मिलने के बाद रेल में टॉयलेट बनवाने के बारे में विचार किया गया। इस पत्र के बाद ही रेलवे में टॉयलेट की व्यवस्था बनाई गई। दोस्तों, आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया हो तो लाइक, कमेंट, शेयर ज़रूर करें।
इसी तरह की खबर को सुनने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।